दोस्तों आज के इस video me mai aapko बताने वाला हूं Vivo Y56 5G को unlock करने का तरीका, यानी कि इस डिवाइस का pattern lock, pin lock या Password Lock Remove करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, अगर आप भी Vivo Y56 5G use कर रहे हैं, आपकी डिवाइस pattern, pin या Password Lock है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे withoutpc without laptop बिल्कुल फ्री में घर बैठे बैठे आप अपने Vivo Y56 5G का pattern lock, pin lock या Password Lock Remove कर पाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों डिवाइस हमारी पूरी तरह से Password Lock है। अब डिवाइस को unlock करने से पहले दोस्तों हम आ जाते हैं डिवाइस के राइट साइड में। इस डिवाइस के राइट साइड में देखेंगे तो आपको तीन बटन्स देखने को मिलेगी। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर unlock बटन। ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है दोस्तों। देखिए दोस्तों, डिवाइस को unlock करने के लिए सबसे पहले तो आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा, ओके। और जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो आपको करना क्या होगा, ये जो वॉल्यूम अप बटन है और ये पावर unlock बटन, आपको करना क्या, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट फाइव सेकेंड के लिए, ओके। फाइव सेकेंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस Vivo Y56 5G पूरी तरह से fastbootmode पर एक्टिव हो जाएगी। ध्यान रहे दोस्तों, जैसे ही डिवाइस fastbootmode पर एक्टिव होगी ना, आप तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे, ओके। तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको समझ में आ चुका है। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से Password Lock है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना है, तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करेंगे तो आप सिंपली डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे। तो मैं सबसे पहले डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लेता हूं। ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। और अब ध्यान से देखिएगा, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो मैंने आपको बताया था दोस्तों कि आपको वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकेंड के लिए, ठीक है। तो ये देखिए इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। अभी देखिएगा डिवाइस fastbootmode पर एक्टिव हो जाएगी। ये देखिए fastbootmode पर एक्टिव हुई ना, हम तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल ऊपर की तरफ लिखा है वीवो 5G और उसके बाद लिखा है फास्ट बूट, यानी कि डिवाइस हमारी fastbootmode पर एक्टिव हो चुकी है। अब देखिए आपको करना क्या है, आपको डिवाइस को unlock करना है, इसका pattern, pin या Password Lock break करना है। तो यहाँ नीचे की तरफ ध्यान दीजिए, एक ऑप्शन है recoverymode का, तो आपको डिवाइस को recoverymode पर एक्टिव करना होगा। तो अभी आपको जाना है recoverymode वाले ऑप्शन पे। तो इसके लिए आप सिंपल वॉल्यूम डाउन वाली बटन को एक बार प्रेस करिए, आप चले आएंगे recoverymode वाले ऑप्शन पे। ये देखिए हम आ चुके हैं recoverymode वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होगा। तो ओके करने के लिए आप सिंपल यहाँ पावर बटन को एक बार प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पावर बटन को प्रेस किया। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया, आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी यहाँ पे रिबूट हो गई। और नियर अबाउट मैक्सिमम टेन सेकंड तक वेट करिए तो आपकी डिवाइस पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी।
और ये लीजिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो गई। ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, लिखा है Vivo 5G recovery. Okay, तो डिवाइस recoverymode पर एक्टिव हो गई। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। आपको दोस्तों डिवाइस को unlock करना है ना, इसलिए यहाँ पे सेकंड नंबर पे का ऑप्शन मिलता है क्लियर डेटा का। तो आपको सिंपल क्लियर डेटा पे क्लिक करना होगा। तो ये रहा क्लियर डेटा, मैं सिंपल यहाँ क्लियर डेटा पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएगा। अभी आपको क्लिक करना है लास्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि क्लियर ऑल डेटा पे। तो ये रहा क्लियर ऑल डेटा, मैं सिंपल क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये मैसेज आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे इस मैसेज में आपको दो ऑप्शन नीचे की तरफ दिखाई देंगे, कैंसल और ओके। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा ओके पे। तो ये रहा ओके, मैं सिंपल ओके पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए क्लियरिंग डेटा, ये प्रोसेस होने लगा। कुछ सेकंड वेट करिए, जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा आपको ऑल डेटा क्लियर्ड का मैसेज आ जाएगा। और ये लीजिए दोस्तों, प्रोसेस कंप्लीट होते ही आप देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, लिखा क्लियर्ड और उसके बाद लिखा ऑल डेटा क्लियर्ड। ओके, तो ऑल डेटा क्लियर्ड का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी पूरी तरह से unlock हो चुकी है। तो अब आपको करना क्या होगा, अब यहां से आपको बैक जाना है recoverymode वाले ऑप्शन पे। ओके, तो बैक जाने के लिए नीचे की तरफ आप देख सकते हैं रिटर्न का ऑप्शन है, तो आपको सिंपल रिटर्न पे क्लिक करना होगा। तो ये रहा रिटर्न, मैं सिंपल रिटर्न पे क्लिक करता हूं। अभी देखिए दोस्तों, ऊपर की तरफ लिख के आ रहा क्लियर डेटा। तो अभी हमको जाना है recoverymode वाले ऑप्शन पे। तो और बैक जाने के लिए दोस्तों ऊपर की तरफ देखेंगे ये एरो है, आप सिंपल इस एरो पे क्लिक करें और ये देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं बैक recoverymode वाले ऑप्शन पे। ओके, तो ऑल डेटा क्लियर का मैसेज आ गया, यानी कि डिवाइस हमारी unlock हो गई। तो अभी आपको करना क्या होगा, नीचे की तरफ दो ऑप्शन है, शट डाउन एंड रिस्टार्ट। तो फाइनली आपको रिस्टार्ट पे क्लिक करना होगा। तो ये रहा रिस्टार्ट, मैं सिंपल यहाँ रिस्टार्ट पे क्लिक करूंगा। जैसे ही रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, कैंसल, ओके। तो फाइनली आपको ओके पे क्लिक करना होगा। तो ये रहा ओके, मैं सिंपल यहाँ ओके पे क्लिक करता हूँ। और जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपकी डिवाइस Vivo Y56 5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। आपने देखा दोस्तों, डिवाइस रिबूट हो गई और अभी आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, यानी कि चालू होने के लिए। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब आपकी डिवाइस Vivo Y56 5G reboot होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये डिवाइस परचेज करनी हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। सारे कलर, सारे वेरिएंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो दोस्तों इस video में मैंने आपको बता दिया Vivo Y56 5G को बिल्कुल फ्री में unlock करने का तरीका। आपको किसी laptop पीसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरी इस video को देखकर घर बैठे-बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Vivo Y56 5G को unlock कर पाएंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, video अगर अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ आप मुझे जरूर सपोर्ट करें। सपोर्ट करने के लिए आपको इस video को शेयर करना है, लाइक करना है और कंटिन्यू ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना होगा। यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम एक मिनट वेट करेंगे, आपकी डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों मैक्सिमम हमने एक मिनट तक वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और फाइनली डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो चुकी है। और आप देख सकते हैं दोस्तों अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके आपको दिखा देता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा स्टार्ट पे। ओके, यहां से आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां देखिए ये बॉक्स है तो आपको सिंपल इस बॉक्स को चेक करना, उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ देखिए सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन मिलता है तो आप सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करें। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ नीचे से सिंपल आप नेक्स्ट कर दें। ओके, यहाँ से आपको मोर पे क्लिक करना है, यहाँ से आप एक्सेप्ट करिए। ओके, ये देखिए सेट unlock मेथड का ऑप्शन आ गया। तो आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में यहाँ से pattern, pin, password, face या फिंगर lock अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैं ऊपर की तरफ स्किप का ऑप्शन है, स्किप पे क्लिक करूंगा। नीचे से सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। वंस अगेन आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए और ये देखिए कंग्रेचुलेसन, यहाँ नीचे लिखा है यूज नाउ, आप यूज नाउ पे क्लिक कर दें। और अब देखिए दोस्तों फाइनली कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा दिया। हमारी डिवाइस Vivo Y56 5G पूरी तरह से unlock हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। और आप देख सकते हैं दोस्तों अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था Vivo Y56 5G को unlock करने का, यानी कि इस डिवाइस का pattern, pin या Password Lock Remove करने का। दोस्तों एक बार फिर से रिपीट करता हूं, अगर आपको ये डिवाइस परचेज करनी हो ना तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे कलर, सारे वेरिएंट का लिंक मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, video अगर अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज आप मुझे जरूर सपोर्ट करें। सपोर्ट करने के लिए इस video को शेयर करें, लाइक करें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो दोस्तों video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.